Hello and welcome to another new episode. तो लास्ट वीडियो जो मैंने पोस्ट किया था जिसमें मैंने नोटिस के बारे में बताया था कि MUMBAI UNIVERSITY हर बच्चों से एक फॉर्म भरवा रहा है, गूगल फॉर्म भरवा, भरवा रहा है, जिसको भरने के बाद ही आपको एग्जाम के लिंक्स एंड एवरीथिंग मिलेंगे। तो आ, मैंने बोला था कि आप लोग वेट करना रात तक आठ नौ बजे तक कि अगर आपको एसएमएस आ जाए तो उसके बाद भरना, लेकिन अगर आपको एसएमएस नहीं आता है तो मैंने ये कहा था कि आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर दो, रात नौ दस बजे के बाद आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हो। उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि फॉर्म कब भरना है, कैसे भरना है, मुझे तो लिंक ही नहीं आया। तो स्टूडेंट्स, आपको उस फॉर्म का लिंक जो है MUMBAI UNIVERSITY के वेबसाइट के नोटिस पे भी मिल जाएगा, या फिर वो ढूँढने में दिक्कत हो रहा है तो मेरे चैनल पे पिछला वाला जो वीडियो है वो वीडियो के नीचे भी मैंने लिंक प्रोवाइड किया है। तो वो लिंक को ओपन करोगे तो आपको ऐसा नोटिस वाला लिंक ओपन हो जाएगा, University of Mumbai Institute of Distance and Open Learning IDOL notice, जिसमें T Y B A, T Y B com, M A part two, M A education part two and M com part two student को एक गूगल फॉर्म फिल करना है, जो कि 18 अक्टूबर का लास्ट डेट है। आज 18 अक्टूबर है, आज रात को 12 बजे तक का लास्ट डेट है। इसके बाद इन लोग कोई भी आप अठारह, अब आज रात के 12 तारीख, आज रात को 12 बजे के बाद अगर आप इंफॉर्मेशन सबमिट करते हो तो ये लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो आज रात को 12 बजे के पहले ही आपको इन्फॉर्मेशन फिल करना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को लिंक नहीं आया, आई थिंक सो किसी को भी लिंक मैसेज या ईमेल के जरिए नहीं आया है, तो आपको इस लिंक को फॉलो करके गूगल फॉर्म भरना है। तो जैसे ही आप इस लिंक को ओपन करोगे तो प्रॉब्लम क्या हो रही है मैं बता रहा हूँ। उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि इस फॉर्म पे जो सीट नंबर पूछा जा रहा है, अब यहाँ पे सबसे पहले आपको पूछा गया है फुल नेम ऑफ स्टूडेंट, तो ये तो आप भर दोगे या फिर आप नेम पे गड़बड़ कर दोगे। तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे सबसे सिंपल और इजी तरीका इस फॉर्म को भरने का ये है कि आप पहले MUMBAI UNIVERSITY के वेबसाइट पे जाओ, स्टूडेंट login करो, तो आपका ऐसा एक पेज खुलेगा। अब स्टूडेंट login कैसे करना है उसका लिंक यहाँ पर दिया गया है, idol A two thousand nineteen dash twenty dot digital university dot A C. अगर इस लिंक को ढूँढने में आपको तकलीफ हो रही है तो मेरे वीडियो के नीचे ये वाला लिंक मैं प्रोवाइड कर दूँगा जहाँ पे आपको login करना है। अब login पे देखो स्टार्टिंग में आपको दिख रहा है student login, repeater first half यहाँ पे नहीं जाना है आपको, रिपीटर सेकंड हाफ में भी नहीं जाना है, जनवरी दिसंबर 2020 पे भी नहीं जाना है। जो लास्ट वाला ऑप्शन है एकेडमिक ईयर 2019-2020, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब आप जैसे ही वहाँ पे क्लिक करोगे ऐसा एक इंटरफेस खुल के आएगा जहाँ पे आपसे यूजर नेम पूछा जाएगा और पासवर्ड पूछा जाएगा। तो यूजर नेम पे आपको आपका यूजर नेम जो था D one nine F F वो वाला यहाँ पे यूज करना है। यू ओ एम ये सब कुछ नहीं डालना है, direct D one nine F F यहाँ पे आपको यूजर नेम डालना है। और पासवर्ड आपने जो स्टार्टिंग में सेट किया था पासवर्ड जब आपने एडमिशन लिया था, वो टाइम पे जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था, वही वाला पासवर्ड आप, आपको यहाँ पर डालना है। अगर आप पासवर्ड भूल गए हो तो फॉरगेट पासवर्ड या फिर फॉरगेट यूज़र नेम का ऑप्शन है यहाँ पर। यूज़र नेम तो आपको याद रहना ही चाहिए। यूज़र नेम अगर आपके आपको याद नहीं है तो जो पहला मेल आया था जिसमें आपको एक लिंक मिला था एग्ज़ाम का कि ऐप कैसे डाउनलोड करना है, ऐप डाउनलोड करने का जो लिंक मिला था, वहाँ से आपको यूज़र नेम मिल जाएगा। लेकिन वहाँ पे यू ओ एम से स्टार्ट है, वो यू ओ एम आपको नहीं टाइप करना है, आपको direct D one nine F से यूज़र नेम डाल देना है। अगर आप पासवर्ड भूल गए हो तो यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करोगे और आपको रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पूछा जाएगा। आप रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डालोगे, एक दो सेकंड के अंदर ईमेल आईडी पे आपको नया पासवर्ड मिल जाएगा। फिर आप login करोगे तो जैसे ही आप login करोगे आपका hall ticket दिखना स्टार्ट हो जाएगा। hall ticket पे आपका सीट नंबर मेंशन है, hall ticket में आपका सीट नंबर मेंशन है और as well as seat number के बाजू में ही एप्लीकेशन आईडी भी मेंशन है, as well as full name. आपका जो फुल नेम है, अगर आप कंफ्यूज हो कि आपका पूरा नाम आपने UNIVERSITY में किससे रजिस्टर्ड किया है, तो hall ticket में सारा डिटेल इन्फॉर्मेशन दिया गया है। आपका फुल नेम मिलेगा, आपका सीट नंबर मिलेगा, एप्लीकेशन आईडी भी hall ticket से मिलेगा। जस्ट वहाँ से कॉपी करना है और इस फॉर्म को भरना है। फुल नेम कॉपी करके आप भर दोगे, सीट नंबर भी आपको hall ticket से मिलेगा, एप्लीकेशन आईडी भी hall ticket से मिलेगा। प्रोग्राम आपको चूज करना है, जो भी आपका प्रोग्राम है, T Y B A, T Y B com, M A part two, M A education part two या फिर एम कॉम पार्ट टू, जो भी आपका स्ट्रीम है। फिर आप कौन से रीजन में रहते हो, वेस्टर्न, सेंट्रल, हार्बर, तो ये आपको सिलेक्ट करना है। आपका करंट लोकेशन, अभी आप करंटली कहाँ पर रहते हो, विरार, नालासोपारा, वसई, भाईंदर, जो भी आपका करंट लोकेशन है। और आपका जो विलेज या टाउन है उसका नाम डालना है यहाँ पर। डिस्ट्रिक्ट का नाम बहुत कंपलसरी है, आप जिस किसी भी डिस्ट्रिक्ट को बिलोंग करते हो उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर डालना है। उसके बाद you have to enter the name of the state, आप किस स्टेट से एग्जाम दे रहे हो। कॉन्टैक्ट नंबर रजिस्टर्ड, आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर UNIVERSITY पे रजिस्टर्ड है और जो काम कर रहा है वही कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ पे डालना है। आप, आप यहाँ पे कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर दूसरा डालोगे, फॉर एग्जांपल आप, आप, आप बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिन्होंने जो नंबर UNIVERSITY में रजिस्टर्ड किया था वो नंबर शायद अभी उनका ऑपरेशनल नहीं है, उसमें रिचार्ज नहीं है, तो प्लीज़ उस नंबर को एक्टिवेट कराओ, रिचार्ज कराओ, उसके बाद वही नंबर यहाँ पे डालो। आप दूसरा नंबर डालोगे तो S M S and everything में आपका प्रॉब्लम हो जाएगा। उसके बाद है रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, ये भी बहुत कंपलसरी है। आपने जो ईमेल आईडी से रजिस्टर्ड किया है उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर डालना है। Are you appearing for online 2020 examination, आपको येस करना है। आ, एक स्टूडेंट का मेरे को कॉल आया था जिस आ, मैंने शायद से उसको नो बोल दिया था, तो यहाँ पे नो नहीं आएगा, यहाँ पे येस पे ही क्लिक करना है आपको, because उसने मुझे पूछा था कि उस, उसके सेंटेंस बोलने में गलत हो गया था, अपीयर्ड बोल दिया था। तो फिर मैंने जब रियल में फॉर्म देखा तो यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है appearing, are you appearing for online 2020 examination, आप अपीयर करने जा रहे हो 2020 का एक online examination, yes of course आप अपीयर करने जा रहे हो, इसके लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन चूज करना है येस।
डिवाइस आपको चूज़ करना है, आपके पास लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, स्मार्टफोन है या फिर नन ऑफ दिस. आपके पास अगर इसमें से कोई भी चीज़ नहीं है तो आप नन ऑफ दिस पे सिलेक्ट करोगे और सबमिट में क्लिक करोगे। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे आपको एक मैसेज लिख कर आएगा, योर रिस्पॉन्स इज रिकॉर्डेड. उस नीचे एक और ऑप्शन रहेगा सबमिट अनदर रिस्पॉन्स, मतलब अगर आपसे कोई गलती हो गई भरने के बाद तो आप वापस सबमिट अनदर रिस्पॉन्स में जाके नए से इसको भर सकते हो। तो इस बार ये एक बेटर ऑप्शन दिया है कि अगर आपसे गलती से कोई चीज़ मिस्टेक हो गई तो आप वापस सबमिट अनदर रिस्पॉन्स पे क्लिक करना, फिर अच्छे से वापस देखकर वापस आप सबमिट में क्लिक कर सकते हो। जो फाइनल सबमिट आप लास्ट में जो सबमिट करोगे उसी को फाइनल सबमिट कंसिडर किया जाएगा। सो आई होप सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अब बहुत से स्टूडेंट के मन में ये डाउट है कि ये फॉर्म तो हमने इसके पहले भी भरा था। सो यहाँ पर आपको एक नोट देखने को मिलेगा, even if you have filled earlier Google form please respond to this as it is considered the latest one and used for online exam 2020। तो अगर आपने पहला फॉर्म भरा है तो भी आपको ये नया वाला फॉर्म कंपलसरीली भरना ही है। इसके बाद ही आपको लिंक्स एंड एवरीथिंग मिलने स्टार्ट होंगे। एमकॉम के टाइम टेबल शायद से अभी तक नहीं आए हैं, साइट पे कुछ अपडेट नहीं है, अभी भी साइट पे पुराना टाइम टेबल ही दिख रहा है और 19 तारीख को बोला था कि रीशेड्यूल होने वाला है, तो लेट्स वेट. जैसे ही मेरे चैनल पे कोई नया अपडेट आएगा मैं तुरंत अपने चैनल में अपडेट डालूंगा। आई होप सब कुछ आपका क्लियर हो गया है। फिर भी अगर डाउट रहता है तो नीचे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मेरे से फ़ोन पे बात कर सकते हो और डाउट्स क्लियर कर सकते हो। कमेंट सेक्शन भी ओपन है, अगर मैं कॉल नहीं उठा पा रहा हूँ तो मुझे व्हाट्सएप कर दो, मैं व्हाट्सएप का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। कमेंट का भी रिप्लाई मैं देता रहता हूँ। चैनल को लाइक करो, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। बहुत से स्टूडेंट कन्फ्यूज्ड है तो प्लीज़ उनको हेल्प करो, ये वीडियो शेयर करो उनके साथ, तो वो थोड़ा रिलैक्स्ड हो जाएंगे। And at last please subscribe to the channel. Subscription से क्या होता है, आपको लेटेस्ट अपडेट फटाफट मिलता है। सो, फिर कोई नया अपडेट आता है तो उस पर मिलते हैं। Thank you.